shashikantaki rasoi में आपका स्वागत है। और देखिए आज मैं एक नई रेसिपी लेके आई हूँ, वेज हाॅट डाॅग। ये ऐसी बन हमको मार्केट में मिल जाती है, उसका कैसे बनाते हैं, बच्चे मार्केट से लेके बहुत खाते हैं ना, तो फिर मैंने सोचा इसको चलिए घर में ही बनाते हैं, जैसे आप अब बच्चों के लिए घर में भी इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा है, बिल्कुल मार्केट की तरह लग रहा है ना बिल्कुल। तो आइए चलते हैं, इसका फुल रेसिपी देखिएगा तो आपको पता चलेगा ये कैसे बना है। तो ये देखिए इस तरह से बन हमको मिल जाते हैं, ये हाॅट डाॅग बन आप कह के लेंगे ना तो इस तरह से आपको ये मिल जाएंगे। ऑनलाइन भी आ जाते हैं और शॉप पर भी, बेकरी शॉप पे भी मिल जाएंगे। तो एक पैकेट में मेरे छः आए थे तो मैंने ये निकाल लिए हैं। इधर देखिए मैंने बॉयल, अ, आलू उसको मैश करके रखा, टमाटर, शिमला मिर्च और अदरक, प्याज, पनीर और जिंजर, इतना लेके ये इतना सब मैंने काट के कट करके रख लिया है। ये देखिए अब देखिए क्या करते हैं कि स्टेप देखिए, ये ब्रेड क्रम्स हैं जो मैंने ब्रेड क्रम्स बना के मैं हमेशा, अ, रख लेती हूँ डिब्बी में, कभी ज़रूरत पड़ती है तो तुरंत हमको मिल जाता है। तो देखिए अब हम क्या करते हैं कि ये मेयोनीज़ है, ये भी मार्केट में मिलता है, हम इसको हम लोग सैंडविच वगैरह में लगाते हैं। तो ये मेयोनीज़ वेज मेयोनीज़ है, तो इसको मैंने दो चम्मच, ए, तो मैंने ले लिया इसमें टोमेटो केचप ये, और दो च-, और दो चम्मच छोटा वाला या एक चम्मच बड़ा वाला मैंने ये मेयोनीज इसमें डाल के एक अच्छी सी सॉस बना ली। तो इसको मिक्स कर लेते हैं खूब अच्छे से, इस तरह से मिक्स कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया ये बन गया ना, ये देखिए इस तरह से मैंने इसको ये देखिए बना लिया इसको। अब क्या करेंगे हम कि अब मैंने कढ़ाई ले ली है और इस कढ़ाई में मैं दो चम्मच मैंने कुकिंग ऑयल डाल दिया इसमें, और इसमें थोड़ा सा जीरा डाला ये देखिए। और अब देखिए क्या करते हैं इसमें, तो अब मैंने जो प्याज कट करके रखा था वो प्याज डाल देंगे इसमें और थोड़ा सा इसको सौटे कर लेते हैं। ये देखिए छोटा छोटा प्याज काटे थे, एक प्याज ले लेंगे काफ़ी हो जाता है, क्योंकि मैंने दो बनाए हैं केवल आज। तो जितने खाने हैं उतने बना लीजिए, बाकी आप रख लीजिए, फिर जब बनाना हो तो बना सकते हैं। और अब देखिए मैंने इसमें प्याज डाल दिया है और इसको सौटे कर रहे हैं इसमें, और थोड़ा सा जीरा डाला था। तो अब देखिए इसको सौटे करते हैं और ज़्यादा हमको लाल प्याज को नहीं करना, बस हल्का सा ऐसे ही, अ, थोड़ा सा इसको कच्चापन इसका निकालना है। और अब हम इसमें देखिए ये मैंने कैप्सिकम को चॉप करके रखा था वो डाल दिया, और ये देखिए कैरेट डाल दिया और जिंजर डाल दिया, और इसको चलाते रहेंगे इस तरह से, तो सौटे करते रहेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन ज़रूर क्लिक करिएगा, जिससे कोई भी न्यू वीडियो आप तक पहुंच जाए। मैंने इसमें टमाटर भी डाल दिया, चॉप टमाटर था ना वो भी डाल दिया इसमें। अब फिर इसको मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए आप सब्जियां चाहें जो चाहें डाल सकते हैं, जो चाहें स्किप कर सकते हैं, पर मैंने इतनी डाली हैं। अब देखिए मैंने आधा चम्मच Red Chilli Powder डाला है। आप ज़्यादा तीखा खाते हो तो फिर आप ज़्यादा डाल सकते हैं, तो मैं तो कम बच्चे खाते हैं तो मैं कम ही डालती हूँ। और इसमें ग्रीन चिली भी आप डाल सकते हैं। और ये देखिए इसको फिर सौटे करते हैं। फिर आधा चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है, ये देखिए।
आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर डाला है मैंने इसमें। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा टीस्पून Maggi magic मसाला, जो बहुत ही टेस्टी लगता है, किसी में भी डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं तो अक्सर अपनी रेसिपी में डाला करती हूँ और जो भी डिश बनाती हूँ ज़रूर डालती हूँ। अब मैंने इसमें पनीर रखा था, उसके छोटे छोटे क्यूब करके, तो वो पनीर थोड़ा था, करीब पचास ग्राम के करीब पनीर होगा, वो मैंने क्यूब करके इसमें डाल दिया। और आधा चम्मच मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर डाला है, ये देखिए। और और तीखा खाना चाहते हैं तो आप हरी मिर्च इसमें दो चार डाल सकते हैं। तो ये देखिए, हम इस तरह से सौटे कर लेंगे इसको और अब थोड़ा सा इसको ढक देते हैं। ढकने से क्या होगा, सब्जियाँ हमारी सॉफ्ट हो जाएंगी। तो देखिए सब हमारी सब्जियाँ सॉफ्ट हो गई। और अब हमने जो पाँच छः आलू मैंने बॉयल करके उसको मैश कर लिया है आलू को, और वो ले लिया है, तो वो आलू मैंने इसमें डाल दिए हैं। तो आप भी ज़्यादा आलू की ज़रूरत हमको नहीं है, बस पाँच छः डाल दिया। और मैंने थोड़ा सा इसमें धनिया पत्ती डाल दिया इसमें। ये देखिए, अब अब अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए इसमें मिक्स कर दिया और इसमें मैंने ये ब्रेड क्रम्स डाल दिए हैं। ये देखिए ब्रेड क्रम्स डाल दिए इसमें और आधा चम्मच मैंने इसमें खटाई डाल दी थी। और ये ब्रेड क्रम्स जो बना के रखे थे ना, वो डाल दिए, कम से कम दो बड़ा चम्मच होंगे ये। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छे से मिक्स हो गया। और इसको कढ़ाई से प्लेट में निकालिए, इसको थोड़ा ठंडा करते हैं। ये देखिए इसको ठंडा कर लेंगे। और अब देखिए चलते हैं आगे। अब पूरा वीडियो देखिएगा तभी आपको पता चलेगा कि ये हाॅट डॉग बनते कैसे हैं। देखने में तो इतने अच्छे लगते हैं, पर घर में बनाएंगे ना तो खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए मैंने ले लिया एक पीस और इसको मैंने बीच से ऐसे नहीं, देखिए जैसे मैं कट कर रही हूँ ऐसे कट करिएगा, बिल्कुल इसी तरह से। ये देखिए, हाँ इस तरह से हमने पूरा नहीं कट करना है, बस एक साइड ही कट करना है, एक साइड से वो उसको जोड़ के रखना है। ये देखिए इस तरह से मैंने किया है। देखिए देखिए बिल्कुल इसी तरह से कट करिएगा, अलग नहीं होना चाहिए पार्ट ये, बिल्कुल भी बिल्कुल भी अलग नहीं होना चाहिए। और ये देखिए, अब रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करेंगे, आप लोग लाइक नहीं करते हैं, और शेयर भी कर देंगे रेसिपी को, जिससे और लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और ये देखिए फैला के देखिए जगह हो गई ना हमारी। इसी तरह से मैं क्या करूँगी कि अब मैं इसी तरह से अपना एक और मैंने अपने दो बना लिए, एक और मैं इसी तरह से करके दिखाऊंगी। देखिए फैला के देखिए, इसके अंदर हमारी इसी तरह से स्टफिंग आ जाएगी। अब दूसरा भी मैंने इस तरह से कट कर लिया है, ये देखिए, और दूसरा भी ये देखिए, ये भी इतने अच्छे से ऐसे कट कर लिया। इसी तरह से करिएगा जिस स्टाइल से मैं कर रही हूँ, बीच से नहीं करिएगा, साइड से करिएगा और इस तरह से खोल लीजिएगा। अब देखिए इधर मैंने एक पैन रख दिया है, इसमें थोड़ा सा दो चम्मच मैंने बटर डाल दिया है इसमें। तो बटर से, बटर में ही मैं इसको सेकूँगी। और अगर बटर के साथ थोड़ा सा आप देसी घी भी डाल दीजिए, जिससे कि बटर जल, जलने ना पाए। तो खाली बटर हम लोग डालते हैं तो पैन में जल सकता है, इसलिए थोड़ा सा इसमें देसी घी भी डाल दीजिए। अब देखिए मेरी स्टफिंग ठंडी हो चुकी है ये। अब क्या करेंगे कि जो मैंने ये अपनी ये बन लिया है ना, हाॅट डॉग वाला बन, ये देखिए अब क्या करेंगे, इसको देखते रहिएगा स्टेप क्या करती हूँ मैं। अब इसको एक उठाएंगे, ये देखिए इसको एक उठाएंगे और जो मैंने ये देखिए ये उठा लिया मैंने, और इसका बीच का हिस्सा से खोलेंगे देखिए ये खोल लेंगे बीच का हिस्सा और जो मैंने जो अपनी सॉस बना के रखी हुई थी मेयोनीज़ और टोमेटो केचप की, वो इसके अंदर फिल कर देते हैं। देखिए कितने अच्छे से इसको हम फिल कर रहे हैं। देखिए इस तरह से चारों तरफ हम अच्छे से इसमें लगा देंगे। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बने थे ये और बाज़ार से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, मार्केट से घर में ही बना के बच्चों को दीजिए। और एक में कैबेज रखा हुआ था तो कैबेज भी लगा दिया। अगर आपके पास कैबेज लीफ ना हो तो मत लगाइए, मेरे पास थी इसलिए मैंने लगा दिया इसको। और अब देखिए क्या करेंगे कि जो मैंने अपनी स्टफिंग ली थी उसको ऐसे करके इसके अंदर हमको फिल करना है। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें फिल करते हैं। ये देखिए इसमें कस के दबा के अच्छे से फिल करेंगे जिससे कि पूरी स्टफिंग अंदर तक चली जाए और खाने का मज़ा दुगना हो जाए। ये देखिए इस तरह से दबा दबा के हम इसमें पूरा देखिए भर देंगे। देखिए इस तरह से कस के अच्छे से इसकी स्टफिंग करेंगे। देखिए इस तरह से हम कर रहे हैं। बहुत ही टेस्टी बना था और घर में सबको बहुत पसंद आया, क्योंकि मार्केट से लाने से अच्छा तो आप घर में बना लीजिए। ये देखिए ये मार्केट में मिल जाता है हाॅट डाॅग का बन, ये वाला इस तरह का। ये देखिए हमारा बन के तैयार हो गया है और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना देखने से। इसी तरह से मैं अपना दूसरा भी बना लूँगी। ये देखिए आपके जितने बनाने हो आप उतने बना सकते हैं, पर मैंने दो ही बनाए हैं। आप जितने आपके कैंडिडेट हो उस हिसाब से बना लीजिए। इसमें भी उसी तरह से वही जो हमने अपनी सॉस बनाई थी वो लगा दिया पूरा मैंने इसमें अच्छे से, और इसमें कैबेज का लीफ लगा दिया, कैबेज का पत्ता, बंद गोभी का पत्ता, और इसमें लगाएंगे अपनी स्टफिंग। और स्टफिंग को भी खूब अच्छे से इसमें फिल कर देंगे। ये देखिए इस तरह मैं इसमें फिल कर रही हूँ। ये देखिए, ये देखिए। और कमेंट ज़रूर अच्छा सा प्यारा सा दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आपको बनाया है तो खाने में कैसा लगा। दोनों ही कमेंट हमारे पास ज़रूर भेजिएगा। अब मैंने जो अपना पैन रखा था गैस पर, उसके ऊपर ये थोड़ा सा रख देते हैं। बहुत मीडियम से भी स्लो पे रखिएगा इसको, नहीं तो ये जल जाएगा। हल्का सा दोनों साइड से जैसे दबा दबा के इसको हम देखिए दबा दबा के दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा सेक लेंगे। मुझे ज़्यादा नहीं सेकना, बस हल्का सा सेकना है, बस कलर भी नहीं चेंज करना है, बस केवल हल्का सा सेकेंगे जिससे थोड़ा सा टेस्ट खाने में अच्छा आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से इधर से भी सेक लिया और पलट के भी सेक लिया, और इसी तरह से दूसरे वाले को भी सेक लेंगे। ज़्यादा मुझे लाल नहीं करना, नहीं तो हमारी स्टफिंग जल सकती है। अब क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा मेरे पास पाव भाजी मसाला था तो पाव भाजी मसाला इसके ऊपर थोड़ा सा डाल देंगे। आपके पास है तो डालिए, नहीं है तो स्किप कर दीजिए, कोई बात नहीं उसमें। ऐसे भी टेस्टी बना है ये। और ऐसे डालने से क्या होता है कि ऊपर से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और पाव भाजी मसाला तो हमारे घर के में रखा ही होता है, तो सब घर के सामानों से ही बन जाता है। ये हमारा जो बनाया है हमने हाॅट डाॅग बन, ये देखिए अब ये इस तरह से देखिए हमने थोड़ा सेक लिया। अब मैं इसको क्या करूँगी कि प्लेट में निकाल लूँगी। अब मैंने क्या किया, मेरे पास केक बनाने वाला सा कोन था, उसके अंदर मैंने मेन्यूज़ को डाल दिया है। तो मेन्यूज़ इसमें डाल के इसमें देखिए इस तरह से हम इसमें इसके ऊपर से थोड़ा सा ऐसे डिज़ाइन बना देंगे तो देखने से बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपके पास ये कोन ना हो तो आप एक सिंपल पॉलीथीन लीजिए, थोड़ी मोटी वाली लीजिएगा और थोड़ा सा होल कर दीजिएगा और उसके अंदर मेयोनीज भर दीजिएगा और उस फिर उस तरह से देखिए डिज़ाइन बना दीजिए। देखिए कितना अच्छा बिल्कुल मार्केट स्टाइल लगेगा, तभी तो बच्चे खाएंगे और उतना देखने में अच्छा नहीं लगेगा तो बच्चे नहीं खाएंगे। तो पहले उसको देखने के लिए अच्छा प्रेजेंटेबल बनाइए। और ये देखिए मैंने दूसरे में देखिए पॉलीथीन में मैंने सॉस को भरा है और थोड़ा सा छोटा सा छेद करके इसमें सॉस लगा दिया। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, कितना प्यारा लग रहा है और खाएंगे ना तो उससे भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो इसको एक ज़रूर बनाइएगा आप एक बार घर में और बताइएगा आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी है। और बेल आइकन क्लिक करेंगे तभी आपको हमारा वीडियो मिल जाएगा। Thanks for watching.